Hey everyone, इस वीडियो में हम Splits Villa के All Ideal Matches के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि कौन कौन से कपल को और एकल के सामने जाने का चांस मिलने वाला है तो Splits Villa के upcoming journey के अंदर कुछ कपल को Ideal Match बनने के लिए और एकल के सामने जाने का चांस मिलने वाला है और उन में से बहुं से कपल Ideal Match बन भी जाएंगे उन से भी कपल के नेम की बात करें जो के Ideal Match बनने वाले हैं तो First Couple है Harz and Rusalie जी हाँ, Harz and Rusalie First Dome Session के अंदर एक Ideal Match बन गये हैं और उनके साथ Second Ideal Match की बात करें तो वो हैं Eddie and Cassis जी हाँ गैस, आपकमिंग एपिसोड के अंदर हमें Eddie and Cassis Ideal Match बनने के लिए और एक Ideal Match बन भी जाएंगे और ये दोनों एक Ideal Match बन भी जाएंगे नेक्स Ideal Match की बात करें तो वो हैं Jesuit and Akriti जी हाँ गैस, इन दोनों को भी और एकल के सामने जाने का चांस मिलने वाला है और ये दोनों भी एक Ideal में बन जाएंगे जो Splits भी लगा हमें जर्णी प्रोमो देखने को मिला है उसमें Jesuit and Akriti को और एकल के सामने स्पोर्ट किया गया है ये दोनों भी हमें as a Ideal में जर्णी के अंदर देखने को मिलेंगे एंड इसके बार नेक्स Ideal मेच की बात करें तो वो हैं Dikwijze and Unnati जी हाँ गैस, ये दोनों भी हमें as a Ideal में सो के अंदर देखने को मिलेंगे और भी connections के बात करें जिने औरेकल के सामने जाने का chance मिल सकते है तो वो है आदित मीनोचे और कनक जी हाँ guys इन्हें भी साइस से ideal match बनने के लिए औरेकल के सामने जाने का chance मिलने वाले है यह तो confirm नहीं पता कि यह ideal match बनेंगा फिर नहीं लेकिन यह हमें जर्णी के अंदर साथ देखने को मिलने वाले हैं और इनके साथ साथ सीवेट और एनिका इन दोनों को भी औरेकल के सामने जाने का chance मिल सकता है बट यह दोनों साथ से ideal match नहीं बनने वाले जिसके बाद भी यह दोनों साथ में हमें जो इक साथ साथ देखने को मिलेंगे यह दोनों का सो के अंदर वाले है